करनाल के घोगड़ी पूर में पोल्ट्री फारम में काम करने वाले एक यूवक की संदिग्द परिस्थितियों में करंट लगने से मोथ हो गई बताया जा रहा है कि वह जब छट पर चड़ रहा था तो अचानक करंट की चपेट में आ गया पुलिस ने मिरितक के शव का पोस्ट माटम करवा करशब परिजनों के हवाले कर दिया है मिरितक काफी समय से करनाल में रह रहा था आपको बता दे कि 12 साल से घर से दूर रहने वाले भटिंडा के जस्विंदर की करंट लगने से मोथ हो गई जस्विंदर घोगडिपूर में पोल्ट्री फारम में काम करता था पुलिस जाच अधिकारी ने बताया कि पिछले 12 साल से जस्विंदर लापता था यह जानकारी उनके परिजनों द्वारा दी गई उन्होंने बताया कि फिलहाल परिजनों को सूचना देकर शव का पोस्ट माटम करवाया गया है वहीं मोके पर मजूद परिजनों ने बताया कि शव का पोस्ट माटम करवाया जाए उसके बाद डेड बोडी को भटिंडा ले जाया जाएगा जहां इसका संसकार किया जाएगा करनाल से समचार एक्सप्रेस की रिपोर्ट सर यह नहीं ते काम करते हैं तो इनको जैसे चत्यों पर चड़ में लगे तो उनकी करणट लगने की वज़े से इनकी मिर्फ्ती होगी कि और जी कापी टाइम से यहीं है कि शादी हो गई नहीं शादी हो गई नहीं मैरेट इस तो क्या बारा साल से घर से लाफटा थे जाते थे है अधिक के बार जाते से फोन बगार अभी करते से लेकिन बारा साल से करना रहा है तो पोस्टमाटम करवाया का जी पोस्टमाटम करवाया है अब यह बचिंडा डाट वोडी लेके जा रहे हैं आपका नाम भूपेंदर को इस एक नाम अब्धूर को प्रण पर नहीं पर अभी लोगडान के दुरान महां काम करने लगा था अब टिंडगा रहे नहीं वाला था तो जैसे जार रहता तो इसको करेंट लगे अपर से आई वोल्ट की तार जार की पचो गएगा तो इसके वास नोगिया स्पोर्टियस का रिबूटिन गया हो लेकर लाप पता था बा एसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल प्रिट वेर नोगे जार पर्टेश राजगराना और जोती गारण अजेबी बैंक्वेट एंटरपाइब